पूरा मामला देखने के लिए बने रहे हैं पूरा मामला देखने के लिए बने रहे हैं पूरा माफिया डॉल ब्रेयली जेल के लिए रहाना कर दिया आयो दिखाते हैं आपको इक खासी कोड़ा को जहां आज कोड में पेश किया गया था और माफिया डॉन बबलू को यहां लाय जा रहा है और यहां से गारी से उसको वापस बरैली जेल ले जाए जाएगा बता दे प्रतिस्थित जहां सराफा वैपारी के अपारल कार्ड मामले में उसे आज यहां कोड में पेश किया गय यहां पर फोर्स के दौरा लगातार कारवाई के बाद नाय जा रहा है आप देख रहे हैं माफिया डाउन डाउत का करीबी बबलू श्री वास्तो इसी वर्ज वाहन में लाया गया था जिसे बरहली से लाकर कौशामभी जेल में रखा गया था कौशामभी जेल से लाकर आज उसे कोड में पेश किया गया था और अब पेशी के बाद यहां से उसे ले जाए जा रहा है बता दे याची की तोर से तरफ से उसे फिजिकली कोड में लाने के लिए कहा गया था जिसके बाद बबलु स्रिवास्तो को आज कोड में फिजिकली पेश किया गया था इससे पहले भी बता दे तीन दशक पहले बबलु स्रिवास्तो और उसके एक साथी को जाज टाउन पुल पहली जेल में बन था आपको बता दें या आपको लाइब एक्स्क्लूजिव तस्वीर दिखा रहे हैं जहां जिला न्याले के बाहर से बबलु स्रिवास्तों को ले जाए जा रहा है और पूरी तरह से आप देख सकते हैं पुलिस के जवान अब वजवाहन के खिड़की के प बनाए हुए हैं और कड़ी सुरक्षा में आज बबलु स्रिवास्तों कोड में पेश किया गया था जिसके बाद अब कोड से उसे वापस ले जाए जा रहा है यह ताज़त तस्वीरें हम आपको एक्स्क्लूजिव दिखा रहे हैं जहां पर पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच में बबलु स्रिवास्तों को यहां से ले जाए जा रहा है और बरहली जेल वापस ले जा जा रहा है बता दे बबलु स्रिवास्तों जहां सर्राफा वैपारी के प्रितिस्टित अपारन कार्ण मामले में आज पेश हुआ था उसने अपनी जान का खत्रा जाहिर करते ह हुए साथ ही उसने डिमांड करी थी कि उसे वीडियो कॉंफरेंसी के माध्यम से पेश किया गया था और पेशी के बाद आज चार शेट फाइल हुए और पबलु स्रिवास्तों को कोड में से वापस बरेली जेल के लिए ले जाया गया है अब अपने कुट्टे का नाम नूरी रखने पर हुआ विवाद जहां कांग्रेस के पूर अद्यक्स वसानसद राहुल गांडी खिलाब परिवाद दाखिल अपने कुट्टे का नाम नूरी रखने के मामले में दाखिल किया परिवाद और क्या कुछ कहना है माइएम के परवक्ता का आईए दिखाते हैं और मानी राहुल गांडी जी से कहा कि उन्हें मुसलिम समुदाय से इस बात के लिए माफी मांगना चाहिए क्योंकि लबज नूरी जो है वो मुसलिम समुदाय के लिए बहुत ही पवित्र माना जाता है और आज दस दिन वीद गए उसके बाद उन्होंने कोई इस पर परतिकरिया नहीं दी ना तो ही मुसलिम समुदाय से इस मुद्दे को लेकर के इस कृत को लेकर उन्होंने माफी मांगी और नहीं इस पर कोई अपना बयान दिया और नहीं कुत्ते का नाम उन्होंने हटाया तो आज मानी न्याले की शरौन में मैं गया इस मामले को लेकर मेरा मामला इसमें एकसेप्ट हो गया और इसमें मानी न्याले ने मुझे आठ ग्यारा दोहजार तेस की डेड़ दी है बयान दर्ज कराने के लिए मैंने जो न्याले के समक्ष जो बातें रखी हैं उन बातों में से कुछ बातें मैं आपको बता रहा हूँ कद जाकु मिनल्लाह नूर यह हमारी कुरान की आयत है सूरे मैदा आयत नमबर पंद्रा इसमें साफ लबजों में इसका अर्थ है कि आ गया है आपके पास एक नूर यहां नूर से मुराद पेगंबर की जात और उसकी सक्सियत है दूसरा अवलो मा खलक अल्लाह नूरी अवलो मा खलक अल्लाह नूरी यहां पर लफज नूरी साफ साफ आ रहा है इस आयत में अब खारी शरीप में भी यह तमाम जगां है अल्लाह ताला ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा फर्माया कि मेरा नूर अल्लाह की पहली मखलूक है यहां तो साफ तोर पर नूरी का लफज आ रहा है और हमारे नभी करीम सरकार दौालम सलिल्लाह वाली वसल्म को नूरी बशर भी कहा जाता है तीसरा पॉंट हमारे बहुत से बड़े ओल्मा है जो ओल्माय दीन है उनके नाम के आगे टाइटिल के तोर पर लफज नूरी लगाया जाता है मैं ऐसे दो ओल्माओं का नाम बता रहा हूं जो बहुत ही बड़े तालिब इल्म रहे है हजरत अब्दुलहुसैन अहमद नूरी मिया और दूसरा हुजूर मुफती आजमِ हिंद मुस्तफा रजा नूरी रहमत ल्ला Алाई और तीसरी अहम बत तमाम उम्मत मुसल्मा की बेटियों का नाम नूरी होता है लाकों की तादाद में नूरी बहने हैं नूरी माएं हैं नूरी बेटिया हैं और कुरान मजीद में 42 टाइम्स नूरी लब्ज आया है तो इसलिए राहुल गांधी का जो ये क्रत है गांधी परिवार का जो ये क्रत है इससे मुस्लिम समाज की धार्मिक भावनाय आहत हुई है और मैं आपके माद्यम से पूछना भी चाहता हूँ कि क्या राहुल गांधी जीकिया इस क्रत से मुस्लिम समाज की धार्मिक भावनाय आहत नहीं हुई है बहुत चर्चित नुएडा के निठारी कार्ण पर इलावाद हाई कोर्ट ने जहां सुरेंद कोली और मरेंदर सिंग पंडेर की अपीलों को मंजूर किया और फासी की सजा को रद करते हुए दो कोनों दोशियों के 14 अर्जियों पर अपना फैसला सुनाते हुए सुरेंद कोली पर 12 मामले मिली फासी की सजा खिलाव दायर अपील को मनजूर किया जबकि मरेंदर सिंग पंडेर के दो मामलों मिली सजा के खिलाव की गई अर्जी को मनजूर किया इन अर्जियों पर हाई क अधिवक्ताओं का क्या कुछ कहना है और साथी CBI के अधिवक्ता का क्या कुछ कहना था इस पूरे महामले पर आईए आपको दिखाते हैं जिसमें पासी हुई थी से से शेंस कोड गाजियाबाद से दोनों मुकदमों में से आज अलाबाद हाई कोड ने मुनेंदर सिंग्बंडेर को बही कर दिया है बाइसतर सुरेंदर कोणि को भी बाकी जितने भी मुट इन आप यहां पर सबमें बरिः कर दियों किपकिरों केंसिती और कितने फिल्क के चांखते चोली में मेरे ख्याल से तो उन दोनों में बरी कर दिया के मतलब कोई सजार नहीं है सेशन कोड का जो जजमेंट है उसे रिवर्स करके अभी जेल से बाहर आए इसे मौनिदर पंडेर पर कुल टोटल चेशे केस दे सर जिसमें से एक तो लाबाध है कोड ने पहले ही बरी कर दिया था बाकी तीन में न जल्दी से जल्दी बाहर आएंगे उसमें तो मिझे जादा जानकारी है नहीं बट मेरे जितनी लिमिटेड नौलेज है उसमें शायद टोटल उनिस्त है अभी जितनी अपील इस वक्त पेंडिंग थी उनमें वह बरी हो गए अपील से बाहर आजेंगे मिस्टर पंडेर में कोई अभी ज़्मिंट नहीं है तो फिंपोर्ट से सजा नहीं हो यह मुझति नहीं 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 को क्या कि नौट अचे कि अभी तक तो जो हमने देखा है उन्होंने इंवेस्टिगेशन जिस तरीके से मुकदमे में फासी हुई इन सब पे सवाल करेंगी है बाकी आप लोग देखेंगे अभी पूरी तरह से हमने भी नहीं पड़ा है लेट ज़ज्मिंट कम में इसा हुआ था जो बाकी मुकदमों में से एक को छोड़कर पांच में तो हमें CBI नहीं बाहर कर दिया था एक्जॉनरेट किया था हमारे किलाब कुछ नहीं पाए गया लेकिन उसके बावजूद उनको समन करके फिर ये मुकदमा कायम किया गया था वो समनिंग भी हाई कोड में काभी समय से पेंडिंग है लेकिन फिलाल जो कोड के अभी तक मैंने जो ज़ज्मेंट सर्थरी निगाह से पड़ाए उन्होंने हर तरह जो भी एविदेंस केलेक् सब्सक्राइब कर दिया अब जो है देखने वाली बात यह है कि विक्टिम थी कर दिया और इसमें इविडेंस और जो समय हैं और उसाम है और उसी एक तरफ जो है वो सिप्रम कोर्ट तक में और जो गया है है ना तो फिर जो है कैसे इन्होंने जैत-साब ने किया है वो दिखने वाली बात बाद है सब्सक्राइब कर दिया उसी सेटाइब तो यह कैसे सब्सक्राइब कर दिया वह एक्षुली क्या हुआ कि जो प्रेसिडेंट के हाँ जो टाइम लग गया उसमें एक अप्लिकेशन यहां पर फाइल हुई उसमें जो है सब्सक्राइब कर दिया गया लेकर आम आदमी पार्टी के राष्टी कारकारणी सदस डॉक्टर अलताफ अहमत वह जिला महा सच्छिव सर्वेस यादों ने आज प्रेसवारता की साथ ही उन्होंने विपक्स पर हो रही कारवाई को लेकर सरकार पर निशाना साधा है साथ ही उन्होंने कहा है कि संजे सिंग पर सिव इसलिए कारवाई हो रही कि वह अडानी का खुलासा करते हैं और क्या कुछ कहा है आई दिखाते हैं आपको देखे जब से इंडिया अलाइंस बना है प्रदानमंत्री जी बुरी तरीके से घबराए हुए हैं बॉकलाई हुए हैं क् उनको डर है कि कहीं ऐसा नहों कि इंडिया अलाइंस मोदी जी की सरकार को गिरा दे और ये ED और CBI के जरिये हर उस विपक्ष के नेता के घर में CBI भेज रहे हैं ED भेज रहे हैं ताकि उनकी आवाज को दबाया जा सके सांसाथ संजै सिंग जी के घर में जिस तरह से छापा पड़ा उनके घर में इतनी तलाशी ली गई कुछ नहीं मिला ना उनको वारेंट दिया गया एक सांसाथ को बगएर वारेंट के गिरफतार कर लिया जाता है ये हमारा देश है, हम लोग सांसाच संजय सिंग जी की पूरी बातों को जनता के पास लेकर जाएंगे, घर घर लेकर जाएंगे और उनको बताएंगे कि किस तरह से इंडिया अलाइन से मोधी सरकार घबराई हुई है और हम लोग इसका पुर्जोर विरोध करते हैं और ये मायं करते हैं कि संजय सिंग जी को तुरंट रिहा किया जाए मोधी जी का एक डिपार्टमेंट है, इंटरटैन्मेंड डिपार्टमेंट जिसको आप एडि के नाम से जानते हैं ये संजए सिंग्जी को गिरफटार करती है, ले जाती है, रिमांड पर लेती है, इनको आठ दिन में संजे सिंग्ज से केवल 3 गंटे बात करती है, जिसमें से करती हैं, जिसमें जब पुण्यालय में उनको पेश किया जाता है संजए सिंग्जी को, तो वहां पर wooden happens, प दाम बता रहे थे एक लोगों से मुलाकात कराई तो कहीना कहीं संजें सिंह को प्रतारणा दे रहे हैं इस बात के लिए कि कुली की बात उन्हों 6 टीटी की इसलिए मोदी जी घबडा के संजे सिंग जी को ED के माध्यम से संजे सिंग की आवाज को दबाना चाहते हैं और संजे सिंग इस उत्तर प्रदेश के माटी के लाल है, सेर है, वो दबने वाले नहीं है, डरने वाले नहीं है हम लोग उनके एक एक सिपाही अपनी जान उनके लिए देने के लिए तयार है 21 तारीक को पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर एक बड़ा अंदोलन होगा उसके बाद 27 तारीक को हम पूरा उत्तर प्रदेश दिल्ली की कूछ करेगा सर्वेस आदो जिला महा सचू आप प्रियाग राज संगम नगरी प्रियाग राज में माफिया डौन दाउत इबराहिम के करीबी डौन बबलु स्रिवास्तो की आज जिला कोड में पेशी हुई है बतात हैं सरराफा वैपारी अपारण कार्ण में हुई है पेशी पंकज महेंदरा के अपारण कार्ण 2015 में हुए मामले में बबलु स्रिवास्तो को बरैली जेल्ज प्रियाग राज लायक के कोड पेश किया गया है वहीं अन अब्युक्तों की भी इसमें गवाई होनी है जिसके बाद कोड फैसला सुनाएगी हाई कोड के निर्देश पर डे टू डे होनी है सुनवाई इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना जिला सास की अधिवक्त तक फौजदारी गुलाब चना गरेरी का ये दिखाते है देखिए ये गटड़ा आज चितंबार 2015 की थाना कोड़ वाली की है और इसमें अभिक्त बबली सिरी वास्तों के आपरादिक सड़ेंतर वास साजिस के तहत अन्यस्ता है अभिक्तों ने सराफा कारोबारी पंकज महिंद्रा का अपरण किया गया था और पंकज महिंद्रा को पुलिस द्वारा जन्पत फतेपूर के अंतरगत उसको एक कमरे से बरामत किया गया था और उसमें जब उसके भाई वादी ने फोन किया तो उससे एक अंजान ब्यक्ति ने अबद्रता करते हुए और दस करोड फिरोती की मांग की गई थी तो यह है अभियुक्त बबलू सिरिवास्तो दस करोड फिरोती के मामले में बरैली जेल से माननी नेले गंगेश्टर जेस सिरिविकास कुमार सिरिवास्तो दोरा तलब किया गया था और आज अभियुक्त बबलू सिरिवास्तो बरैली जेल से पुलिस सुरच्छा में माननी नेले एडिजे सेकेंड गंगेश्टर जेस की कोट में फेश हुआ और उसका अंतरगत धारा 313 CRPC के तहत बयान माननी नेले द्वारा दर्ज किया जा चुका है अब चुकि उसका बयान दर्ज हो गया है तो जहां से उसे लाया गया है उसको पुलिस वहीं ले जाएगी अभी अन्य सहे अभ्युक्तों के अब तक पांच अभ्युक्तों के बयान दर्ज हो चुके हैं और इसमें कुल दस अभ्युक्त गण है जिनके बयान अंतरगत धारा 313 CRPC में रिकार्ड होने के बाद ही अग्रिम्ति थी नेत की जाएगी लेकिन इसमें मानी उच्च नेले क का आदेश डे टूडे सुनवाई के लिए है गुलाप्ट नगरेरी जिरासाज के द्युक्ता पहदारी प्रयाग्राइश अभ्युक्तों में माना कि किनापिंग में हो सामिलता है तो कि जिस समय की घटना हो समय वरेली जेल में बनता है अब और यह सब चीजा इस यूस चानल को सब्क्राइब करें